हेलो प्यारे बच्चों, कक्षा सातवीं गणित की प्रश्नावली बारह दशमलव दो में आपका स्वागत है। आज हम करेंगे प्रश्न संख्या तीन से। प्रश्न संख्या एक व दो हम पिछले वीडियो में कर चुके हैं, तो आइए प्रश्न संख्या तीन से शुरू करते हैं। प्रश्न संख्या तीन है घटाइए। ऊपर के सवालों में हमने जोड़ किया था, तो यहाँ पर हमें घटाना है। तो आइए एक एक पार्ट को हम हल करते हैं। पहला पार्ट है y की दो में से घटाइए माइनस पाँच वाई की दो। तो बच्चों y की दो इसमें से हमें घटाना है, घटा के पाँच वाई की दो, तो ये हमारे पास हो जाएगा y की दो। अब देखो ब्रैकेट से बाहर है वो घटा का निशान है, अंदर भी घटा है, तो घटा घटा क्या हो जाएगा जमा, तो पाँच वाई की दो जमा हो जाएगा। पाँच वाई की दो और एक वाई की दो, छः वाई की दो, ये आंसर होगा। सेकंड पार्ट है घटा के बारह एक्स वाई घटा के छः एक्स वाई। अब दोनों के दोनों घटा हैं तो जुड़ेंगे, जब दोनों संख्याएं घटा हो तो जुड़ती हैं और निशान रहेगा घटा का, तो घटा का बारह और छः अट्ठारह एक्स वाई। थर्ड पार्ट है ए प्लस बी में से घटाइए ए घटा बी, ए जमा बी, बाहर निशान घटा का है तो ब्रैकेट के अंदर के सभी निशान बदल जाएंगे, ए हो जाएगा घटा का और बी हो जाएगा जमा का, ये घटा और ये जमा, ए से कट जाएगा, बी जमा बी दो बी, ये आंसर होगा। चौथा पार्ट है बी पाँच माइनस ए घटा ए बी माइनस ए पाँच, ब्रैकेट को खोल लेंगे, बी गुणा पाँच पाँच बी, बी गुणा ए ए बी घटा ए की गुणा करेंगे बी से ए बी घटा ए गुणा पाँच पाँच ए, पाँच बी घटा ए बी, ब्रैकेट से बाहर घटा है, अंदर के निशान बदल जाएंगे, ए बी घटा का और पाँच ए जमा का हो जाएगा। ये हो जाएगा हमारे पास पाँच बी घटा ए बी घटा ए बी, दोनों घटा के जुड़ जाएंगे, घटा के दो ए बी और जमा के पाँच ए, ये इसका आंसर होगा। चार एम की दो घटा तीन एम एन जमा आठ में से घटाइए, घटा की एम की दो जमा पाँच एम एन, तो चार एम की दो, पहले वाले को हम ऐसे कैसा लिख लेंगे, ब्रैकेट खोलेंगे, अंदर के निशान बदल जाएंगे, तो हमारे पास आ जाएगा घटा और घटा जमा, जमा एम की दो घटा पाँच एम एन। इसको हल करेंगे, चार एम की दो और एक एम की दो दोनों जमा के हैं, जुड़ जाएंगे, पाँच एम की दो, तीन एम एन घटा का पाँच एम एन घटा का, दोनों घटा हैं जुड़ेंगे, घटा के आठ एम एन और जमा आठ, ये हमारा आंसर हो जाएगा। अगला पार्ट है पाँच एक्स घटा दस में से घटाइए एक्स की दो घटा के जमा दस एक्स घटा पाँच, ये हो जाएगा पाँच एक्स घटा दस, ब्रैकेट के बाहर माइनस है, अंदर के निशान बदल जाएंगे, जमा एक्स की दो घटा दस एक्स और जमा पाँच, जो प्लस वो माइनस हो जाएगा, जो माइनस है वो प्लस हो जाएगा, क्यों? क्योंकि ब्रैकेट से बाहर है घटा का निशान है। पाँच एक्स घटा दस एक्स दोनों एक्स वाले हैं, लेकिन ये प्लस का और ये माइनस का, तो माइनस का बचेगा पाँच एक्स जमा एक्स की दो, यहाँ पर घटा का दस है और जमा का पाँच है, घटेंगे घटा का पाँच बचेगा, ये हमारे पास हो जाएगा एक्स की दो घटा पाँच एक्स घटा पाँच, ये हमारा आंसर होगा। अगला पार्ट है तीन ए बी घटा दो ए की दो घटा दो बी की दो में से घटाइए पाँच ए की दो घटा सात ए बी जमा पाँच बी की दो। तो पहले जो ब्रैकेट में है उसको हम ऐसे कैसा रखेंगे, अगली ब्रैकेट को खोलेंगे और उसमें निशान है जो वो बदल जाएंगे, पाँच ए की दो घटा का हो जाएगा, सात ए बी जमा का हो जाएगा और पाँच बी की दो घटा हो जाएगा। क्यों? क्योंकि ब्रैकेट से बाहर है घटा का निशान है। अब देखो बच्चों तीन ए बी और सात ए बी दोनों जमा के जुड़ जाएंगे, जमा का निशान आएगा दस ए बी, घटा के दो की ए की दो घटा के पाँच ए की दो, तो घटा के सात ए की दो, घटा के दो बी की दो घटा के पाँच बी की दो, दोनों घटा हैं जुड़ेंगे, घटा के सात बी की दो, ये हमारा आंसर हो जाएगा। अगला पार्ट है पाँच पी की दो जमा तीन क्यू की दो घटा पी क्यू में से हमें बच्चों घटाना है चार पी क्यू माइनस पाँच क्यू की दो घटा तीन पी की दो। तो पहले वाले को हम ऐसे कैसा लिखेंगे, अगले के निशान है उनको बदल देंगे क्योंकि बाहर क्या है माइनस का निशान, ये हो जाएगा घटा के चार पी क्यू, ये हो जाएगा जमा के पाँच क्यू की दो जमा के तीन पी की दो।
देखो यहाँ पर पी की दो पाँच पी की दो है और तीन पी की दो है, दोनों मिलके हो जाएंगे आठ पी की दो, यानी आठ पी का वर्ग। फिर तीन क्यू का वर्ग और पाँच क्यू का वर्ग, ये हो जाएगा आठ क्यू का वर्ग। इसके बाद है बच्चों घटा के पी क्यू और घटा के चार पी क्यू, यानी कि चार पी क्यू और एक पी क्यू घटा के हो जाएंगे पाँच पी क्यू। ये हमारा आंसर होगा। बच्चों प्रश्न संख्या चार का ए पार्ट है कि दो एक्स की दो जमा तीन एक्स वाई प्राप्त करने के लिए एक्स की दो जमा एक्स वाई जमा वाई की दो में क्या जोड़ना चाहिए। तो बच्चों मान लेते हैं कि एक्स की दो जमा एक्स वाई और जमा वाई की दो, इसके अंदर क्या जोड़ना चाहिए हमें, एक्स। तब हमें क्या मिल जाएगा, तब हमें मिल जाएगा दो एक्स की दो जमा तीन एक्स वाई। ये ये हमने मान लिया कि इसके अंदर x जोड़ना पड़ेगा, तब हमें दो एक्स की दो जमा तीन एक्स वाई प्राप्त होगा। तो इसको हल करते हैं। इसके अंदर हमने बच्चों x को जोड़ा, मान लिया हमने ये। अब इसमें हमें निकालना क्या है, इसमें हमें x का मान निकालना है, यानी हमें जो इसके अंदर जोड़ा है वो कितना जोड़ा है, हमें x का मान निकालना है इसके अंदर। तो यहाँ से हमारे पास x क्या हो जाएगा, इस सारे को उठा करके हम इधर लेके जाएंगे, इसमें से घट जाएगा ये दो एक्स की दो जमा तीन एक्स वाई, इसमें से ये सारा इधर आएगा तो घटेगा, घटा x की दो जमा एक्स वाई जमा वाई की दो। अब ये घटा वाला सवाल हो गया पहले सवाल के जैसा। अब इसको हल कर लेंगे। दो एक्स की दो जमा तीन एक्स वाई घटा, निशान बदल जाएंगे, सारे माइनस के हो जाएंगे। दो एक्स की दो घटा एक्स की दो, प्लस माइनस घटेगा एक एक्स की दो घटा वाई की दो, फिर है तीन एक्स वाई जमा का और एक एक्स वाई घटा का, घट जाएगा जमा के दो एक्स वाई। तो ये हमारा आंसर हो जाएगा। यानी कि हमें इसके अंदर ये जोड़ना पड़ेगा तब हमें ये प्राप्त होगा। आप इसको बच्चों ऐसे समझ सकते हैं कि आपसे मान लो ये कहा जाए कि दस में हम क्या जोड़ें कि सोलह प्राप्त हो, दस में क्या जोड़ें कि सोलह प्राप्त हो। तो हम ये मान लेते हैं कि दस के अंदर हम क्या जोड़ें, x जोड़ते हैं। दस में हमने क्या जोड़ दिया, x, तो हमें सोलह मिलेगा। तो यहाँ से x का मान क्या हो जाएगा, सोलह घटा दस यानी कि छः। तो दस में कितना जोड़ने पर सोलह आएगा, दस में छः जोड़ने पर सोलह आएगा, यानी आपने इस संख्या में से इसको घटाया है। तो वही हमने यहाँ पर किया है, हमने इस संख्या में से इसको घटाया है।
प्रश्न संख्या चार का बी पार्ट है, घटा तीन ए जमा सात बी जमा सोलह प्राप्त करने के लिए दो ए जमा आठ बी जमा दस में से क्या घटाना चाहिए। यहाँ पर हमें घटाना का पूछा, क्या घटाना चाहिए, तो मान लिया हमने कि x घटाना पड़ेगा। किसके अंदर से, इसके अंदर से दो ए जमा आठ बी जमा दस में से हमें x को घटाना पड़ेगा। तो इसके अंदर से हमने क्या कर दिया, x को घटा दिया। हमें क्या प्राप्त हो जाएगा, हमें प्राप्त होगा घटा के तीन ए जमा सात बी जमा सोलह, क्योंकि हमें दे रखा है कि इसको प्राप्त करने के लिए इसमें से क्या घटाना पड़ेगा। अब बच्चों हमें यहाँ पर x का मान निकालना है, तो या तो आप ऐसा कर सकते हैं कि इसको उठा के उधर ले जाओ या इस x को उधर लेके चले जाओ, क्योंकि ये माइनस का प्लस का हो जाएगा, और इसको उठा के इधर ले आओ, तो आप कैसे भी कर सकते हैं। तो हम ऐसा करते हैं, हम x को उधर लेके जाते हैं और इस संख्या को उठा के इधर ले आते हैं। दो ए जमा आठ बी जमा दस हमारे पास इधर है, इसको उठा के ले आएंगे, ये घटा हो जाएगा सारा का सारा, घटा तीन ए जमा सात बी जमा सोलह बराबर, इसको उठा के x को उधर लेके गए, माइनस से क्या हो जाएगा प्लस। इसको हल करते हैं, दो ए जमा आठ बी जमा दस घटा, ये सारे निशान बदल जाएंगे, यहाँ पर घटा और यहाँ पर घटा, ये हो जाएगा जमा का तीन ए घटा सात बी घटा सोलह बराबर एक्स। हमें तो एक्स का मान निकालना है। दो ए जमा तीन ए पाँच ए, आठ बी घटा सात बी घट जाएगा एक बी प्लस का, फिर है दस घटा सोलह, दस में से घटाएंगे सोलह को, घटा के छः बराबर एक्स। या हम ये कह सकते हैं कि x बराबर है पाँच ए जमा बी घटा के छः, यानी हमें उसके अंदर ये चीज़ घटानी पड़ेगी उसके अंदर से, तब हमें जा कर के ये मिलेगा। तो ये हमारा आंसर हो जाएगा।